हेलो हाय एंड नमस्कार, welcome to MBtalks Dehradun. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा किस तरीके से आप दिल्ली में epass के लिए apply कर सकते हैं। तो चलिए Video को शुरू करते हैं, बट उससे पहले चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा। epass apply करने के लिए आपको दिल्ली गवर्नमेंट की साइट पे जाना पड़ेगा। साइट का एड्रेस है delhi dot G O V dot I N. ये ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से साइट का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप सेंटर में देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा click here to apply for e pass. तो यहाँ पे apply करते ही एक न्यू पेज लोड होगा और यहाँ पे सबसे पहले पूछा जाएगा आपकी लैंग्वेज या फिर किस लैंग्वेज में आप कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करें और फिर ऑप्शन आएगा कि इनमें से कोई और रिक्वायरमेंट भी तो नहीं है अदर देन epass, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फूड रिक्वायरमेंट, राशन, कंपनसेशन भी मिल रहा है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए, पेंशन अमाउंट हो गई। साथ ही हमारे को लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल रहा है epass का, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं epass का ऑप्शन और इसको कर देते हैं सबमिट। सबमिट करने के बाद सबसे पहले जो पेज लोड हुआ और उसमें सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट नोटिस देखने को मिला। यहाँ पे ऑलरेडी बताया जा रहा है कि अगर आपके पास ऑलरेडी फोर्टीन ऑफ अप्रैल तक के लिए epass इशूड था तो आपको दोबारा apply करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली ही थर्ड ऑफ मे तक के लिए एक्सटेंड हो चुका है। साथ ही यहाँ पे ये भी बताया गया है कि ये जो epass है एसेंशियल सर्विसेज के लिए इशू हो रहा है। साथ ही उन लोगों को apply करने की जरूरत नहीं है जिनके पास गवर्नमेंट आईडी या फिर प्राइवेट आईडीज ऑलरेडी हैं। यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल इन करनी होगी। सबसे पहले अपना नंबर, फिर अपना नेम, और यहाँ पे आपको एड्रेस फिल इन करना होगा आपके डेस्टिनेशन का। उसके बाद यहाँ पे टाइप ऑफ सर्विस जो कहते हैं कि इनमें से कोई भी सर्विस आप प्रोवाइड करवा रहे हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है कौन सी डेट से लेके कौन सी डेट तक के लिए apply करना है आपको epass, यहाँ पे डाल के। फिर उसके बाद टाइमिंग भी आपको फिल करनी पड़ेगी। एक पर्टिकुलर टाइम आपको सेट करना पड़ेगा कि आपको इतने बजे से इतने बजे तक का डेली का या जितने भी दिन के लिए आपको पास चाहिए यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कौन से एरिया में, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको दिल्ली के पास चाहिए, तो ये सेलेक्ट करके उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एक कोई भी आईडी की फ़ोटो खींच के यहाँ पे लोड करनी होगी। और साथ ही यहाँ पे कि कोई विजिटिंग कार्ड या फिर आपके बिजनेस का या फिर ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट हो तो वो भी आपको यहाँ पे लोड करना होगा फ़ोटो खींच के। और उसके बाद आपको कर देना यहाँ पे सबमिट। फॉर्म सबमिट करने के बाद आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगी। उस रेफरेंस आईडी की हेल्प से आप चेक कर सकते हैं आपके epass के स्टेटस को। यहाँ पे चेक स्टेटस पे जाना है और epass के जो रेफरेंस आईडी मिली है उसको यहाँ पे एंटर करके यहाँ से आप चेक कर सकते हैं अपने epass के स्टेटस को। तो इस तरीके से आप दिल्ली में epass के लिए apply कर सकते हैं और अपने epass के स्टेटस को एक्चुअल में चेक कर सकते हैं।
तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? आ, अपने व्यूज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पोस्ट कीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तब तक के लिए घर पे रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।